by DRDO. First production unit of heavyweight torpedo Varunastra being produced by BDL Visakhapatnam for Indian Navy is flagged off on 21st November 2020. ये heavyweight torpedo design किया गया है by Naval Science and Technological Laboratory DRDO. ये एक मेजर बूस्ट है फॉर आत्मनिर्भर भारत। अब ये ट्वीट देख के आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि बीडीएल विशाखापट्टनम ये क्या है? ये है भारत डायनामिक्स लिमिटेड। ये टॉर्पीडो तैयार तो किया है drdo ने, मगर इसकी जो मास प्रोडक्शन है ये करेगी सरकारी कंपनी भारत डायनामिक्स लिमिटेड, जिसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे तेलंगाना हैदराबाद में। Now ऑल्दो इनके जो हेडक्वार्टर्स हैं ये आपको मिलेंगे तेलंगाना में, इसके अलावा इनके कई मैन्युफैक्चरिंग सेंटर भी हैं, उसमें से एक सेंटर आपको मिलेगा विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है भारी भरकम इमेज ऑफ वरुणास्त्र। ये एक ह्यूज टॉर्पीडो है, इसका वेट है 1500 केजी, लेंथ है अराउंड 7 टू 8 मीटर्स। ज्यादातर सोर्सेज हमको ये बताते हैं कि it is around 7.6 metres और इसकी रेंज है अराउंड 40 किलोमीटर्स। और जो बड़ी भारी भरकम सबमरीन्स हैं उनको अकेले डिस्ट्रॉय कर सकता है वरुणास्त्र। Now since हम यहाँ पे बात कर रहे हैं मिसाइल्स की, तो एक क्वेश्चन भी ऑब्वियसली मैं आपसे पूछूंगा कि इनमें से कौन सा है एक short range surface to surface missile? Prithvi, Akash, Trishul, Astra. अगर आप defence current affairs genuinely follow करते हैं तो आप इसका आंसर आराम से कर पाएंगे और इसका सही आंसर मैं आपको प्रोवाइड करूंगा वीडियो के एंड में। तो डिस्कस करते हैं इंडिया के पहले हैवी टॉर्पीडो के बारे में, मगर मैं आपको पहले ये बता दूं कि अगर आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं और चाहते हैं कि 2021-22 में एक प्रॉपर अटेम्प्ट आप दें प्रोफेशनल गाइडेंस के साथ, तो बाय करिए Unacademy का UPSC कोर्स। Unacademy की ऐप पर जाओ या फिर इनकी वेबसाइट पर जाओ, यहाँ पर क्लिक करो UPSC CSE get Subscription और आप बाय कर सकते हैं आइकॉनिक या फिर प्लस कोर्स। दोनों कोर्स में सारा syllabus, polity, GS, history, science and tech सब कुछ कवर होता है थॉरली। मगर आइकॉनिक कोर्स में आपको मिलेगा एक personal coach, mains question answer practice, study planner, something to guide you, something to motivate you. और आइकॉनिक कोर्स का जो यहाँ पर प्राइस है ये बहुत ही जल्द बढ़ जाएगा क्योंकि it is very much an in demand course. और अभी भी मैं आपको ये कहूँगा कि अगर आप ये कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो 69,500 पे मत कर देना, सिंपली यहाँ पर एक कोड डालो PD10 और आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिलेगा ऑलमोस्ट 7000 रुपीज का। So save money, use the code PD10 and start preparing seriously for UPSC 2021। So यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है वेबसाइट drdo की और यहाँ पे इन्होंने इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी है वरुणास्त्र के बारे में। अब यहाँ पे ये भी लिखा है कि Varunastra has been inducted by the Indian Navy in 2016 और बिल्कुल ये इन्फॉर्मेशन ठीक है।
2016 में इंडियन नेवी ने ये मिसाइल इंडक्ट तो किया था, मगर उस वक्त ये मिसाइल था सिर्फ शिप लॉन्च्ड मिसाइल। हम जब इमेजिन करते हैं टॉर्पीडो को तो इमीडिएटली माइंड में एक सीन आता है कि एक सबमरीन लॉन्च कर रही है टॉर्पीडो, मगर एक टॉर्पीडो को एक एयरक्राफ्ट या फिर एक शिप भी लॉन्च कर सकती है। It can be launched above और बिलो द वाटर। यहाँ पे आप एग्जाम्पल देखेंगे, ये एक यूएस नेवी का एयरक्राफ्ट है, ये ड्रॉप कर रहा है एक टॉर्पीडो फ्रॉम द एयर। ये पहले ऑफ कोर्स पानी में जाएगा और उसके बाद जो इसके प्रोपेलेंट हैं ये स्टार्ट होंगे और अपने टारगेट को ये हिट करेगा। और यहाँ पे आप देख पाएंगे drdo का वरुणास्त्र और इसको लॉन्च किया जा रहा है फ्रॉम ए डिस्ट्रॉयर शिप। तो 2016 में इसको हमने शिप्स के लिए, जो हमारी फ्रिगेट्स हैं, जो हमारी डिस्ट्रॉयर्स हैं, उनके लिए इंडक्ट कर लिया था, मगर अब जाकर फाइनली हमने इसकी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर दी है for our submarines as well. और अगर हम बात करें टॉर्पीडोज की जो है मेड इन इंडिया, तो इसमें एक और नाम भी शामिल होता है अलॉन्ग विद वरुणास्त्र। ये मिसाइल है एडवांस लाइट टॉर्पीडो सेना। जो एडवांस लाइट टॉर्पीडो है इसको इंडियन नेवी यूज कर रही है फ्रॉम 2012 और ये पहला indigenously build made in India advance light torpedo है। और इसको 2017 में इंडिया ने एक डील के अंडर बेचा भी था म्यांमार की नेवी को। ये डील थी करीब 38 मिलियन डॉलर्स की और 2019 में इस डील के अंडर बहुत सारे टॉर्पीडोज इंडिया ने प्रोवाइड भी कर दिए हैं टू म्यांमार। यहाँ पे आप देखेंगे आर्टिकल है, India delivers initial batch of indigenously built torpedoes to Myanmar. और सिंस हम यहाँ पे लाइट टॉर्पीडो एक्सपोर्ट कर रहे हैं, जो हमारे हैवी टॉर्पीडोज हैं ये भी हम एक्सपोर्ट करेंगे। और इंडिया ने रिसेंटली ऑफर किया है वरुणास्त्र को टू वियतनाम, और वियतनाम इस मिसाइल को लेकर काफ़ी इंटरेस्टेड है। ये देखा जा रहा है कि आसियान कंट्रीज को इंडिया ने वेपन सप्लाई करना स्टार्ट कर दिया है और इन द फ्यूचर बहुत सी आसियान कंट्रीज इंडिया से वेपन्स परचेज करेगी। हमें ऑलरेडी पता है कि द फिलीपींस परचेज करेगा ब्रह्मोस मिसाइल अगले साल 2021 में। वियतनाम भी ब्रह्मोस को लेकर काफ़ी एक्साइटेड है और जो वरुणास्त्र मिसाइल है इसको लेकर भी डील मोस्ट प्रॉब्ली एक या दो साल में फाइनलाइज हो जाएगी विद ईदर वियतनाम या फिर सम अदर आसियान कंट्री। मगर जब तक ये डील साइन होती है, भारत डायनामिक्स लिमिटेड लगातार वरुणास्त्र प्रोड्यूस करता रहेगा फॉर द इंडियन नेवी, क्योंकि 2019 में इन्हें कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था by the ministry of defence 1187 crore rupees का, जिसके अंडर Varunastra Torpedo बनाएगा भारत डायनामिक्स लिमिटेड। Now Varunastra की खास बात यह है कि यह है अपने आप में एक स्मार्ट टॉर्पीडो। ऐसा नहीं है कि एक सबमरीन से आपने इसको लॉन्च किया तो बस ये सीधा जाता रहेगा और अपने टारगेट को हिट करेगा, और टारगेट अगर मान लीजिए मूव कर लेता है तो ये हिट नहीं कर पाएगा। नहीं, ये एक होमिंग टॉर्पीडो है, ये अपने टारगेट को चेस करेगा। ये अपने आप में पहला टॉर्पीडो है दुनिया का जो नाविक सिस्टम को भी यूज करेगा। जीपीएस और नाविक दोनों का ये यूज करेगा अपने टारगेट को आइडेंटिफाई करने के लिए, और ये लगातार साउंड वेव सेंड करता रहेगा और उससे जो भी इंफॉर्मेशन रिफ्लेक्ट बैक होती है उससे कंफर्म करेगा कि टारगेट इसका कहाँ पर है और कहाँ पे इसको मूव करना है to ensure the destruction of its target. तो कोई भी एनवायरनमेंट हो, कितनी बड़ी एनिमी की सबमरीन हो या शिप हो, उसको बहुत ही बुरी तरीके से डैमेज कर सकता है Varunastra. Now एक और क्वेश्चन सामने ये भी आता है कि India South East Asia countries को आज के समय टॉर्पीडोज की इतनी आवश्यकता क्यों है? इसका बहुत ही सिंपल आंसर है चाइनीज हॉस्टिलिटी। ना सिर्फ इंडिया, आसियान कंट्रीज भी आज के समय साउथ चाइना सी के आसपास डेंजर फेस कर रही है चाइनीज हॉस्टिलिटी का। तो आज के समय सभी आसियान कंट्रीज चाहती है कि उनके पास इतना डिफेंस इक्विपमेंट तो हो कि चाइना बहुत ही आसानी से उनका कोई आइलैंड या फिर बहुत ही बड़ा उनका कोई और एरिया है वो ना कब्जा ले, क्योंकि आज के समय जो चाइनीज नेवी है इनके पास टोटल सबमरीन्स हो चुकी हैं 66 और माना जा रहा है कि 2030 तक ये नंबर ये बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे and they will have many nuclear powered submarines. और सबमरीन्स को डुबाने का सबसे बेहतरीन और कन्वेंशनल तरीका होता है हैवी टॉर्पीडोज। और एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये भी जान लो कि इवन दो इंडिया आज के समय लाइट वेट और हैवी वेट टॉर्पीडोज खुद ही मैन्युफैक्चर करने की कैपेसिटी रखता है, यूएस से फिर भी हम टॉर्पीडोज परचेज करते रहेंगे, क्योंकि कुछ एस्पेक्ट में स्पेशली इन होमिंग कैपेबिलिटी जो यूएस टॉर्पीडोज हैं दे आर क्वाइट एडवांस्ड। तो यूएस ने रिसेंटली अप्रूव करी है sale of Harpoon anti ship missile और M K fifty four torpedo. Anti ship missile का फायदा यह है कि आप अगर कोई शिप को टारगेट करना चाहते हैं फ्रॉम एन एयरक्राफ्ट, मान लीजिए जो पोसाइडन एयरक्राफ्ट है इससे आप टारगेट करना चाहते हैं एनिमी की फ्रिगेट या फिर डिस्ट्रॉयर, तो वहां पे आप यूज करोगे हारपून एंटी शिप मिसाइल को। ये सबमरीन पर इफेक्टिव नहीं होगा अनलेस सबमरीन बिल्कुल सरफेस पर हो और पानी के नीचे ना हो। और दूसरे जो है M K fifty four torpedo, ये बहुत ज़्यादा खास हैं और यूएस नेवी इनको बहुत ही लंबे समय से यूज कर रही है with a very good success rate. So exam perspective से हारपून और एम के फिफ्टी फोर के बारे में भी याद रखना। सो, वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि इनमें से कौन सा एक short range surface to surface missile है। सरफेस टू सरफेस का मतलब आप जानते होंगे कि आप लॉन्च कर रहे हैं फ्रॉम ग्राउंड और ये आसमान में कोई एयरक्राफ्ट या फिर एयरप्लेन को हिट नहीं करेगा, ये भी दुश्मन के ग्राउंड को ही डिस्ट्रॉय करेगा। वहाँ पे ग्राउंड में जो भी उनकी इंस्टॉलमेंट है, वहाँ पे सोल्जर्स हैं, उसको वो डिस्ट्रॉय करेगा। तो यहाँ पर जो सही आंसर है ये है ए पृथ्वी। ये आप देख सकते हैं एक्सप्लेनेशन है। पृथ्वी है एक tactical surface to surface short range ballistic missile. Akash को आप अगर देखें तो ये है एक medium range surface to air missile defence system. तो जो आकाश मिसाइल है ये आप लॉन्च करेंगे धरती से, मगर आसमान में अगर कोई एयरक्राफ्ट है दुश्मन का तो उसको ये डिस्ट्रॉय कर सकता है। सिमिलरली हमारे पास एक और मिसाइल है त्रिशूल, ये भी है एक short range surface to air missile. और फाइनली जो अस्त्र मिसाइल है ये है beyond visual range air to air missile. ये लॉन्च होगा फ्रॉम एन एयरक्राफ्ट और टारगेट करेगा दुश्मन के एयरक्राफ्ट को। और इसी नोट के साथ ये है वीडियो का end. Thank you for listening and as always God bless you all.